सुबह के नाश्ते के बाद दोपहर के जब खाने के बारी आती है तो लगता है कौन सी सब्ज़ी बनाऊँ। रोज़ रोज़ की वही सब्ज़ी खा के जब जी भर जाए तो एक बार इस सब्ज़ी को आप ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही अच्छी लगती है खाने में। तो आज मैं Soya chunks की sabji बना रही हूँ आलू के साथ और बनाना बिल्कुल आसान है और नए तरीके से बनाऊँगी इसे। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम मसाले तैयार कर लेंगे। मैं तीन टमाटर ली हूँ, देसी टमाटर लेंगे, खट्टा तो अच्छा टेस्ट आएगा। और एक प्याज जो मैं धो ली हूँ, इसे बारीक बारीक काट ले रही हूँ। इसके लिए एक ख़ास मसाला तैयार करूँगी जिसकी वजह से सब्जी का टेस्ट दुगना हो जाएगा। प्याज को मैं बारीक काट ली हूँ, एक कटोरी में निकाल ले रही हूँ। सेम तरीके से टमाटर को भी काट लूँगी और इसके लिए ख़ास मसाला तैयार करूँगी। साबुत मसाला ताज़ा ताज़ा पीस कर अगर सब्जी में डालते हैं ना तो बहुत ही कमाल का टेस्ट आता है। अब मैं एक मिक्सी के जार ले ली हूँ और इसमें कटा हुआ टमाटर डाल दे रही हूँ, लहसुन और एक हरी मिर्च डाल दे रही हूँ। हमारे बेटे को मिर्च बहुत कम पसंद है, तीखा नहीं पसंद करते हैं, इसलिए मैं एक हरी मिर्च डाली हूँ और पाँच छः लहसुन की कलियाँ डाली हूँ। मिर्च आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। दो चम्मच साबुत धनिया, आधा चम्मच जीरा डाल दी हूँ। इसमें ज़्यादा नहीं, दो काली मिर्च डाल दे रही हूँ। थोड़ा सा पानी डालकर एकदम महीन मसाला पीसकर तैयार कर लेंगे। और इस मसाले में थोड़ा सा चुकंदर डालेंगे, भूल गई मैं, थोड़ा ही डालूँगी, इसको छील लूँगी, धो ली हूँ, इससे कलर बहुत अच्छा आ जाता है। थोड़ा डालें, अगर आपको ज़्यादा पसंद हो तो ज़्यादा डाल सकते हैं। इसकी वजह से सब्जी में कलर बहुत बढ़िया आता है। इसमें ज़्यादा मिर्च मसाले डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अब इसे एकदम बढ़िया पीस लेंगे। देखिए कितना बढ़िया कलर आ चुका है। एक बर्तन में निकाल ले रहा हूँ, इसमें थोड़ा सा पानी डालूँगी, जो पेस्ट लगा हुआ है बाद में हम डाल देंगे। ये Soya chunks है, एक कप है, इसे मैं भिगा दी थी गर्म पानी में, अभी काफ़ी गर्म था तो पानी में निकाल दी हूँ, थोड़ा ठंडा हो जाए तब इसका पानी निचोड़ लें अच्छे तरीके से। और उबली हुई चार आलू ले ली हूँ, आप अपने ज़रूरत के हिसाब से ले सकते हैं आलू भी और Soya chunks भी। इस तरीके से आप सब्जी बनाएंगे ना तो घर में रोटी से ज़्यादा सब सब्जियां खा जाएंगे, उंगलियां चाट चाट कर खाएंगे और बार बार यही सब्जी बनाने के घर में डिमांड करेंगे। तो मैं पानी निचोड़ दे रही हूँ। जब इसका पानी निचोड़ लेंगे इस तरीके से ना, तब इसके अंदर मसाले का टेस्ट अच्छा आएगा। पहले से पानी भरा रहेगा तो जो मसाले डालेंगे सब्जी में उसका जूस इसके अंदर नहीं जाएगा, टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। और दो चम्मच मैं बेसन ले ली हूँ एक अलग कटोरी में, इसमें चार चम्मच दही डाल दे रही हूँ। दही अगर आपको खट्टा पसंद हो तो खट्टा ले सकते हैं, खट्टा ना पसंद हो ताज़ा ले लें। दो चुटकी इसमें हल्दी डाली हूँ और एक चम्मच भर के जो अभी मसाला तैयार करी पीस के उसे डाली हूँ। दो तीन चम्मच पानी डालकर इसका घोल तैयार कर लेंगे एक।
इसको भी हम बाद में इस्तेमाल कर लेंगे, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा एक ही सब्जी में। कढ़ी का भी स्वाद और Soya chunks का भी स्वाद, पनीर से भी बढ़िया लगेगी ये सब्जी, आप बना कर देखें। अब एक बड़े बर्तन में हम सोयाबीन डाल दी हूँ और आलू भी डाल दे रही हूँ। आलू को तोड़कर डालूंगी, उबली हुई आलू है, बड़ा बड़ा टुकड़ा करके डालेंगे, इससे सब्जी थोड़ी गाढ़ी बन जाती है। तो इसी में डाल देंगे हम जो दही का मसाला तैयार किए हैं वो भी डाल देंगे इसी के ऊपर और अच्छे तरीके से मिला देंगे। ऐसे खाने में बहुत ही अच्छी लगती है सब्जी। आप चाहें तो किसी त्यौहार पर भी बनाएं या घर में मेहमान आ रहे हों कभी भी बना सकते हैं। कुछ चटपटा खाने की इच्छा हो तो इस तरीके से आप ज़रूर बना कर देखें। जब बढ़िया से मिल जाए तब इसे अलग रख दें ताकि दही के साथ जो मसाले हैं आपस में घुल मिल जाएं। गैस पे कढ़ाई रखी हूँ, इसमें दो चम्मच सरसों का तेल डाली हूँ। सरसों के तेल से सब्जी बहुत ही बढ़िया लगती है, कमाल का स्वाद आता है। इसमें आधा चम्मच जीरा, तेल गर्म होने के बाद आधा चम्मच सरसों डाल दी हूँ और थोड़ा सा दालचीनी का टुकड़ा, एक तेज पत्ता डाली हूँ और इसमें दो लौंग डाल दी हूँ। खड़े मसाले डालने से बहुत अच्छी खुशबू आती है। जब थोड़ा सा मसाले पक जाएं तो प्याज डालकर भून लें। इसे मैं भून ले रही हूँ कलर चेंज होते तक। अगर आप सब्जी में दही इस्तेमाल करें तो उसमें मसाले ज़रूर डालें, नहीं तो दही फट जाता है गरम गरम में डालेंगे तो। इसलिए मैं पहले मसाला डालकर आलू और सोया वड़ी में मिक्स करके रख दी हूँ, तब दही फटेगा नहीं। अब आप देख पा रहे होंगे प्याज का कलर भी अच्छे तरीके से चेंज हो चुका है और ये टमाटर का मसाला जो तैयार करी हूँ उसे डाल दी हूँ। इसी मसाले को इतना अच्छे तरीके से भूनेंगे जब तक कि तेल ना छोड़ दे, तभी तो सब्जी का स्वाद बढ़िया आएगा। और थोड़ा सा इसमें मैं नमक डाली हूँ, एक छोटा चम्मच, आधा चम्मच से थोड़ा कम काश्मीरी लाल मिर्च डाली हूँ। आपको तीखा ज़्यादा पसंद हो तो जो रेगुलर के लाल मिर्च आती है उसे डाल सकते हैं आप, या हरी मिर्च डाल दें और ज़्यादा। अब आप देख पा रहे होंगे काफ़ी कलर चेंज हो गया, साइड में तेल छोड़ने लगा है मसाला किनारे किनारे पे। अब इसमें हम ये डाल देंगे Soya chunks जो दही मिलाकर रखे थे मसाले के साथ। इसीलिए दही में मैं पहले मसाला मिला दी थी कि दही हमारा फटे ना गरम गरम में डालने से। आप जब दही इस्तेमाल करें तो मसाला ज़रूर मिक्स कर लें। आप सब मिला लेंगे मसाले के साथ। अगर आपको ग्रेवी वाली पसंद हो तो अपने हिसाब से पानी डाल सकते हैं। सूखी सब्जी पसंद हो तो अच्छे तरीके से मसाले मिलाकर इसमें गरम मसाले वगैरह जो आपको पसंद हो डालकर थोड़ा सा भून लें, बस उतार लें ऐसे ही। तो मैं इसमें थोड़ा पानी डाल रही हूँ, जो मसाले लगे थे उसमें थोड़ा पानी डालकर धोकर सब्जी में डाल दी हूँ और इसमें डेढ़ कप पानी और डाल दी हूँ। पहले ही मैं बता दी हूँ, पानी अपने ज़रूरत के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। चार पाँच मिनट के लिए कवर करी हूँ धीमी आंच पे। अब हमारी सब्जी तैयार हो गई है, बिल्कुल गाढ़ी भी है, ठंडा होकर और गाढ़ा हो जाएगा।
अब इसमें कुछ मसाले और ऐड कर देंगे। आधा चम्मच गरम मसाला डाली हूँ। एक चम्मच कसूरी मेथी थोड़ा मसल के डाल दे रहा हूँ, इसमें बहुत अच्छी खुशबू आती है। बाद में ही डालें। थोड़ा सा मैगी मसाला डालेंगे, आधा चम्मच, ज़्यादा नहीं डालेंगे। मैगी मसाला से बढ़िया टेस्ट आता है और बच्चे भी पसंद करते हैं। समय से उपलब्ध हो तो ज़रूर डाल दें, अगर आप पसंद करते हो तो। बढ़िया से मिला लेंगे। गरम मसाला, मैगी मसाला और कसूरी मेथी बाद में ही डालते हैं, तब अच्छी खुशबू आती है। अब मैं गैस बंद कर दे रही हूँ। हमारी बढ़िया सब्जी बनकर तैयार हो गई है। इतना बढ़िया खुशबू आ रही है कि पूरे किचन में खुशबू फैल गई है। इसे आप रोटी, पूरी, पराठा कैसे भी खाएं, बहुत ही कमाल की सब्जी बनी हुई है। और तेज़पत्ता, दालचीनी को निकाल देंगे, नहीं तो ये खड़े मसाले खाते वक्त डिस्टर्ब करेंगे, जिसके थाली में जाएंगे तो आप पहले निकाल दें, क्योंकि इसका टेस्ट सब्जी में आ चुका है। अब मैं एक बर्तन में निकाल दे रही हूँ। अगर यह रेसिपी ज़रा से भी आपको पसंद आ जाए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। आपको चैनल पर त्यौहार स्पेशल रेसिपी, व्रत स्पेशल रेसिपी, बहुत तरह की रेसिपी मिलेंगी। बिना मशीन के कई तरह के नमकीन आप बना सकते हैं। चैनल पर देखें, पसंद आए तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और रेसिपी को भी ट्राई कीजिएगा। और सब्जी मैं निकाल दी हूँ। इसमें आप ऊपर से बारीक कटी हुई प्याज भी डाल सकते हैं, जो मैं डाल दी हूँ। मिर्च पसंद हो तो मिर्च भी रख सकते हैं, खट्टा पसंद हो तो नींबू डाल दें, जैसे आपको पसंद हो उस तरीके से खा सकते हैं। तो हमारी बढ़िया टेस्टी सब्जी हो गई है तैयार। हमारे बेटे को यह सब्जी बहुत ही अच्छी लगती है। मैं मिर्च कम इस्तेमाल करती हूँ। तो मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी के साथ।